Hello friends Here questions says Two friends X and Y running करना स्टार्ट करते हैं और वे 50 meters के लिए सेम direction में एक साथ run करते हैं और वे एक point पर पहुंच जाते हैं यहां हम स्टार्टिंग में X and Y के running के direction कोई भी ले सकते हैं सपोर्ज इस direction में X and Y एक साथ running स्टार्ट करते हैं यह दोनों 50 meters से एक साथ run करके एक point पर पहुंच जाते हैं अब आगे कहा जा रहा है X right मुरता है और 60 meters run करता है यह X की direction है जो कि अपनी right hand side में 60 meters run करता है जबकि Y left मुरता है और 40 meters run करता है यह Y का left hand side हो जाएगा और इस direction में 40 meters run करता है अब X यहाँ इस point पर और Y इस point पर पहुंच चुके हैं X फिर से left turn करता है और 50 meters run करता है और रुख जाता है X का left यह हो जाएगा और इस direction में फिर से 50 meters run करता है जबकि Y right मुरता है और 50 meters run करता है और फिर रुख जाता है y का ये right hand side हो जाएगा और इस direction में 50 meters run करता है अब question के according y finally इस point पर आ चुका है and x इस point पर यहाँ पर question किया जा रहा है दोनों friends अब एक दूसरे से कितनी दूरी पर है और यहाँ पर दोनों friends x and y के बीच की दूरी यह है यह 40 पता है और इसी परकार यह distance 60 हो जाएगी अब इन दोने distance से square कर देंगे अब answer आप से नहीं हो जाएगा